हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मैनेजर और आप देख रहे हैं all online manager YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज मैं बताने वाला हूं कि जो MGSU exam form है वो कैसे भरते हैं, महाराजा गंग गंगा सिंह यूनिवर्सिटी Exam form kaise bhare। तो पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और पास में बेल का आइकन है उसे भी क्लिक कर ले ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो वीडियो तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अपने लैपटॉप या पीसी में कोई से में भी एक क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ पे यहाँ पे सर्च करना है MGSU exam form, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे यहाँ पे जो फर्स्ट वाली साइड आ रही है एग्जामिनेशन महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी, तो इस पर क्लिक कर लेना है। मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो अपने को सिंपली यहाँ पे यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है एग्जामिनेशन, तो इस पर क्लिक कर लेना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है Exam form का, तो इस पर क्लिक कर लेना है अपन को। तो क्लिक करने के बाद में आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो अपने को सिंपली यहाँ पे Exam form 2023 पे क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक कर लेता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद में अपने को अप्लाई फॉर Exam form 22-23, तो इस पर क्लिक कर लेना है। तो क्लिक कर दिया है मैंने। क्लिक करने के बाद में अब अपने सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो अपने को पूरा इसको फिल कर देना है, ये सारी डिटेल ऐड कर देनी है। तो मैं ये सारी डिटेल ऐड कर देता हूँ। सिलेक्ट कैटेगरी, कैटेगरी सिलेक्ट कर लेते हैं कि नियमित कॉलेज का भरनी है या फिर non college वाला भरनी है या फिर भूतपूर्व भरनी है। तो regular कॉलेज भर दिया है मैंने। regular करने के बाद में यहाँ पे सिलेक्ट UG PG और तो इस पर UG कर लेते हैं। UG करने के बाद में सिलेक्ट क्लास फैकल्टी टाइप, तो सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है। तो सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिया है मैंने। यहाँ पे select class for exam form, तो कौन सी क्लास का आप Exam form भरना चाहते हैं, तो मैंने फर्स्ट का कर दिया है। अब आपको यहाँ पे न्यू स्टूडेंट एग्ज़ाम 2023 पे क्लिक कर देना है। तो मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो अपने को यहाँ पे यहाँ पे अपने को अपना नाम ऐड करना है जो इंग्लिश में और उसके नीचे हिंदी में, और यहाँ पे अपने पिता का नाम ऐड कर देना है और उसके नीचे हिंदी में लिख देना है। यहाँ पे मम्मी का नाम और यहाँ पे हिंदी में, और यहाँ पे आपका फ़ोटो और यहाँ पे आपके सिग्नेचर अपलोड होंगे, जो कि यहाँ पे साइज होगी मैक्सिमम साइज सौ के बी है और फ़ोटो साइन की है पचास के बी। तो मैं सारी डिटेल ऐड कर देता हूँ। तो डिटेल ऐड कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सारी डिटेल फिल कर दी है और अब अपने को यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक कर देना है। तो फ़ोटो यहाँ पे ले लेना अपन को। तो मैंने फ़ोटो ले लिया है। फ़ोटो लेने के बाद में अब सिग्नेचर भी लेना है। तो सिग्नेचर ये मैंने सिग्नेचर भी ले लिया है। लेने के बाद में अब अपने को सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है तो इस पर क्लिक कर देना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे जो आपने फ़ोटो और साइन अपलोड किया था वो यहाँ पे शो हो जाएगा। फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगा, साइन यहाँ पे आ जाएंगे। तो अब नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपका नाम ऑटोमेटिकली वहाँ से बढ़ते ही यहाँ पे आ गया, पिता का नाम आ गया, मम्मी का नाम आ गया। अब अपने को जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। तो जेंडर सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये जेंडर सिलेक्ट कर लिया है मैंने। अब अपने को अपनी कास्ट सिलेक्ट करनी है और यहाँ पे हिंदी कर देना है और यहाँ पे नन कर देना है। और अब अपने को यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करनी है। तो मैं मेरी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेता हूँ। करने के बाद में अब अपने को कैटेगरी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है कि Exam form कौन सा भर रहे हैं। तो regular कर दिया है अपन ने। अब अपने को अपना एड्रेस सिलेक्ट कर देना है, एड्रेस भरना है यहाँ पे। तो एड्रेस भर देता हूँ मैं। तो मैंने यहाँ पे सारी डिटेल फिल कर दी है। तो अब आपको यहाँ पे इस वाले पे आपको मकान नंबर या वार्ड नंबर ऐड कर देना है। यहाँ पे लैंडमार्क जो कोई भी सीमा चिन्ह हो वो यहाँ पे डाल सकते हो। यहाँ पे आपका विलेज आएगा और यहाँ पे स्टेट आ जाएगा, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, यहाँ पे आपके पिन कोड आ जाएंगे। पिन कोड के बाद में यहाँ पे अपने को अपना पर्सनल मोबाइल नंबर ऐड कर देना है। मोबाइल नंबर के बाद में यहाँ पे अपने को अपनी एक मेल आईडी ऐड कर देनी। मेल आईडी के जस्ट नीचे यहाँ पे पूछा जा रहा है आधार नंबर, तो यहाँ पे आपके आधार नंबर है जो वो यहाँ पे ऐड करना है। अब आपके पास से यहाँ पे अकाउंट वाली डिटेल भी मांगी जा रही है।
तो यहाँ पे अपने अकाउंट होल्डर नेम डालना है और यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर ऐड करना है। अकाउंट नंबर के जस्ट नीचे ही आपको अपनी बैंक के जो आईएफएससी कोड है वो ऐड कर देने हैं। ऐड करने के बाद में यहाँ पे बैंक नेम, तो बैंक नेम आपको भर देना है और यहाँ पे ब्रांच नेम भर देना है। और यहाँ पे नीचे पूछा जा रहा है कि अगर आपका इस यूनिवर्सिटी में पहले से ऑलरेडी से रजिस्ट्रेशन है, इनरोल है, तो यस करें, अन्यथा नो करें। अब इसके नीचे आपको पूछा जा रहा है कॉलेज नेम कि कौन सी कॉलेज में आपका एडमिशन है, तो कॉलेज सिलेक्ट करनी है अपन को, तो कॉलेज सिलेक्ट कर लेते हैं। तो कॉलेज सिलेक्ट कर लिया है मैंने। तो चलो अब नीचे स्क्रॉल करते हैं। तो अब अपने को यहाँ पे यहाँ पे अपने को टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल डिटेल ऐड करनी है। ऐड करने के बाद में यहाँ पे अपने को सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है, तो मैं टेंथ की और ट्वेल्थ की डिटेल ऐड कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल ऐड कर दी है। तो आप भी यहाँ पे यहाँ पे टेंथ की डिटेल, यहाँ पे आपके रोल नंबर आ जाएंगे, यहाँ पे जो टोटल कितने मार्क्स थे और उतने में से यहाँ पे जितने आए जो यहाँ पे ऑटोमेटिक परसेंटेज आ जाएगी और यहाँ पे पासिंग ईयर सिलेक्ट कर लेना। इसी प्रकार से आप ट्वेल्थ का भी रिजल्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो अब अब अपने को सब्जेक्ट सिलेक्ट करने हैं कि कौन से सब्जेक्ट आप लेना चाहते हो। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो मैंने सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिया है। एक तो यहाँ यहाँ पे हिस्ट्री और ज्योग्राफी और हिंदी लिटरेचर, तो ये तीन सब्जेक्ट मैंने सिलेक्ट कर लिया है। तो अब अपने को नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे सिलेक्ट पेमेंट ऑप्शन, तो ऑनलाइन पेमेंट आ रहा है। तो इसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, क्या आप पूर्व में उत्तीर्ण प्रायोगिक विषय की पुनः परीक्षा देना चाहते हैं, तो अपने को not applicable कर देना है और लास्ट में प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। एक कंपलसरी सब्जेक्ट ज़रूरी है, तो मैं अब प्रोसीड पे क्लिक कर लेता हूँ। प्रोसीड पे क्लिक कर लेता हूँ।
तो अपने को टेंथ का सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है, तो मैं अपलोड कर देता हूँ। तो अब अपने को ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। तो मैंने वेरीफाई कर दिया है, तो प्रोसेस चल गई है। तो यहाँ पे ये फॉर्म सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पे पेमेंट जो बोर्ड फीस है वो यहाँ पे पेमेंट दिखा रहा है ग्यारह सौ रुपये, एक हज़ार सौ रुपये यहाँ पे कुल पेमेंट आ रहा है। यहाँ पे आप पूरी डिटेल चेक करके यहाँ पे नीचे मेक पेमेंट वाला ऑप्शन पे जाके यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। तो आप भी इस प्रकार से आसानी से घर बैठे ही भर सकते हो महाराजा गंग, गंगा यूनिवर्सिटी Bikaner वाला Exam form. तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।